Welcome to my channel. मेरे चैनल Shikha's Kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज फिर आपके लिए बिल्कुल नई रेसिपी लेकर आई हूँ। तो चलिए देखते हैं उस रेसिपी को।
दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी कि यदि आप दूध में इस चीज़ को डालकर पिएंगे तो आपके शरीर में कैल्शियम की कमी दूर होगी, गठिया जैसी बीमारी दूर होगी, हड्डियों का दर्द, चाहे वो कमर का दर्द हो, चाहे गर्दन का दर्द हो या फिर घुटनों का दर्द हो, तो हड्डियों के दर्द से राहत मिलेगी, साथ ही साथ मोटापा भी कम होगा। तो आज जो मैं आपके लिए रेमेडी लेकर आई हूँ दोस्तों, बहुत ही आसान है। यहाँ पर मैंने लिया हल्दी। अभी मार्केट में बहुत ही अच्छी हल्दी आ रही है दोस्तों, गीली हल्दी है या आप कह सकते हैं ये कच्ची हल्दी है। यदि आपको मिल जाए तो आप ज़रूर लें, गुणों का भंडार है। परंतु यदि नहीं मिलती है तो हमारे मसाले में जो हल्दी है आप उसे भी ले सकते हैं। हल्दी जो हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है, हमारे खून की गर्मी को कम करती है और साथ ही साथ दोस्तों आयुर्वेद में तो इसे एक नेचुरल पेन किलर भी कहा जाता है। शरीर में कहीं भी दर्द हो, कोई भी बदन दर्द हो दोस्तों, तब अगर हम हल्दी वाला दूध लेते हैं, हल्दी का इस्तेमाल करते हैं तो वह दर्द भी दूर हो जाता है। सर्दी खांसी कफ में तो ये रामबाण है दोस्तों, और साथ ही साथ दोस्तों हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाती है। तो बस एक हल्दी की गठान ली है दोस्तों मैंने और बढ़िया अच्छा इसे हम साफ कर लेंगे। और इसके बाद आपको हल्दी को बढ़िया अच्छा कद्दूकस कर लेना है। तो हल्दी दोस्तों जो हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करती है, इसका सेवन हमें ज़रूर करना चाहिए। और आज मैं आपको जो रेमेडी बता रही हूँ दोस्तों, इसमें हमें डालना है, दूध में डालना है वो हल्दी। तो हल्दी वाला जब दूध आप पीते हैं दोस्तों, कुछ दिन आप इसे लें, सप्ताह भर लें, आप खुद देखेंगे आपको आपके शरीर में बढ़िया अच्छी चमक आएगी। साथ ही साथ दोस्तों जो खून में हमारे टॉक्सिन होता है, जो जहरीले पदार्थ भी रहते हैं, वो भी निकल जाएंगे। हल्दी जैसे मैंने आपको बताया एंटीसेप्टिक होती है, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है, तभी तो सर्दी खांसी जुकाम में हल्दी वाला दूध पीने की सलाह दी जाती है। साथ ही मैंने यहाँ लिया है अदरक। यदि आपके पास अदरक है तो अदरक ले सकते हैं, नहीं तो अदरक का सूखा हुआ जो रूप होता है उसे हम बोलते हैं सौंठ। ये देखिए, ये सौंठ का पाउडर भी आता है। यदि आपको पीसना नहीं है, आपके पास टाइम नहीं है तो आप सौंठ का पाउडर ले लें। अदरक जो कि हमें इन्फेक्शन से लड़ने में मदद, मदद करता है दोस्तों, और अदरक और सौंठ दोनों एक ही है। तो किसी भी तरह का इन्फेक्शन हो, चाहे सर्दी खांसी बुखार हो, अदरक उस इन्फेक्शन को दूर करता है। अदरक में बहुत ही पावरफुल डाइजेस्टिव एंजाइम होते हैं जो कि हमें बहुत सी बीमारियों से लड़ने की ताकत देते हैं। साथ ही साथ हमारे डाइजेशन को अच्छा रखते हैं, फास्ट करता है अदरक। तो अदरक कब्ज़ को भी दूर करता है। और इस दूध को मीठा करने के लिए आपको लेना है मिश्री। शक्कर का इस्तेमाल ना करें। ये इस तरह से छोटी-छोटी कटी हुई मिश्री ना लें। ये मिश्री थोड़ी प्रोसेस्ड होती है दोस्तों, तो उतनी ज़्यादा ताकतवर नहीं होती है। धागे वाली मिश्री, जो कि देसी मिश्री भी कहा जाता है, खड़ी मिश्री भी कहा जाता है, ये ज़्यादा ताकतवर होती है। बहुत मात्रा में इसमें कैल्शियम होता है और साथ ही हीमोग्लोबिन लेवल भी बढ़ता है। दूध को मीठा करने के लिए या मिश्री लें या फिर आप छोटा सा गुड़ का टुकड़ा भी डाल सकते हैं। गुड़ में बहुत ज़्यादा मात्रा में कैल्शियम होता है, आयरन होता है, हमारी हड्डियों को मजबूत करता है गुड़। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस ड्रिंक को बनाना। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक बड़ा ग्लास दूध। दूध यदि गाय का दूध मिले तब तो बहुत ही अच्छा है, गुणों का भंडार है। परंतु यदि गाय का दूध नहीं मिलता है दोस्तों, तो आप जो भी दूध मिलता है आपके यहाँ, बफेलो मिल्क, पैकेट वाला मिल्क ले सकते हैं। बट फुल फैट मिल्क ना लें यदि वजन कम करना चाहते हैं। वजन कम करना चाहते हैं तो मलाई निकला दूध लें। एक चम्मच ये किसी हुई जो हल्दी है दोस्तों, ये डाल दूंगी। आपके पास गीली हल्दी नहीं है तो इस समय आपको डालना है एक चम्मच हल्दी पाउडर। गैस की फ्लेम स्लो कर दी है और बढ़िया इसे कम से कम आपको छः से सात मिनट तक अच्छी तरह से उबाल लेना है। आधी छोटी चम्मच हम डालेंगे यहाँ पर सौंठ पाउडर। सौंठ दोस्तों सर्दी खांसी बुखार से राहत देता है हमें, अदरक जो होता है। साथ ही साथ बहुत सी बीमारियों से लड़ने की ताकत आती है हम में, इसलिए अदरक का सेवन हमें रोज करना चाहिए। सौ बीमारियों को ठीक करने में काम आता है दोस्तों अदरक या सौंठ का पाउडर। मीठा करने थोड़ी सी मिश्री डाल दी है। बढ़िया अच्छा दूध को आपको अब उबाल लेना है ताकि हल्दी, सौंठ पाउडर, सभी चीज़ों का अर्क, सभी चीज़ों का जो असर है वो इस दूध में आ जाए। इस दूध को चाहे बच्चे हों चाहे बड़े हों, कोई भी इसे ले सकता है दोस्तों। कोशिश करें रात के समय लें, गरम-गरम लें तो ज़्यादा फायदेमंद है। तो जैसे जैसे देखिए तीन उबाल आपको ले लेना है, ये देखिए तो बढ़िया जैसी ही उबाल आ गया है, मैं गैस की फ्लेम स्लो करती जा रही हूँ और बढ़िया अच्छा इसे उबाल लिया है। और इस दूध को आप लेंगे दोस्तों, ब्लड सर्कुलेशन भी हमारा अच्छा रहता है और साथ ही साथ दोस्तों सर्दी खांसी में तो ये रामबाण है। और इस दूध को लेने से दोस्तों, ये देखिए हल्दी पाउडर आपको दिखाने रखा है दोस्तों कि आपको हल्दी पाउडर डालना है। तो अगर गीली हल्दी है तब तो बहुत ही अच्छा है, बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है जो गीली और ताज़ी हल्दी होती है। अब इस दूध को आप छान लें। इस दूध को पीने से मोटापा भी कम होता है दोस्तों। हल्दी हमारे वजन को भी कम करने में मददगार है। तो बढ़िया इसे छान लिया है और गरम-गरम इस दूध को लें, रात के समय लें।
बच्चे भी इस दूध को बहुत अच्छे से पी लेते हैं दोस्तों, और शरीर में कभी कहीं चोट लगी हो तब भी ये दूध बहुत ही फ़ायदेमंद है। हड्डियों का दर्द दूर होगा, शरीर से कैल्शियम की कमी दूर होगी। कैल्शियम की कमी से ही शरीर में बहुत सी बीमारियां होती हैं। इस दूध को यदि आप रेगुलर लेंगे तो शरीर से कैल्शियम की पूर्ति होगी, स्तर बढ़ जाएगा।
तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो आपको करना है लाइक, साथ ही साथ मेरे चैनल Shikha's Kitchen को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही कमेंट करके जरूर बताएं कि वीडियो कैसा लगा।